Hello guys, Madan boutique में एक बार फिर से आपका स्वागत है। गाइज आज की वीडियो हम अपने व्यूवर्स की डिमांड पर बना रहे हैं। आज की वीडियो में हम आपको belt wale blouse की कटिंग बताएंगे स्टेप बाय स्टेप। तो गाइज इस वीडियो में लास्ट तक बने रहें और गाइज वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक करें और अपने रिश्तेदारों में शेयर करें। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। तो गाइज सबसे पहले हम ना आपको समझेंगे, लंबाई है चौदह इंच blouse की, चेस्ट है सैंतीस इंच और ये तैयार है गाइज। जितनी हम बॉडी का नाप लेते हैं, मान लीजिए हमने यहाँ पर चौंतीस इंच लिया है तो उसमें हम चेस्ट में तीन इंच प्लस करते हैं तो ये हमारा सैंतीस इंच तैयार है। कमर है इकतीस इंच और पॉइंट है हमारा दस इंच पर, ये डॉट लेंथ है। बाजू है साढ़े पाँच इंच की और मोहरी है साढ़े बारह इंच की। तीरा है हमारा साढ़े तेरह इंच और बैक नेक गला है हमारा आठ इंच। तो गाइज ये हमारा कपड़ा है, एक मीटर कपड़ा है ये और छत्तीस इंच का इसका अर्ज है। तो सबसे पहले हम नीचे की तरफ यहाँ पर निशान लगाएंगे और यहाँ पर हम जितना भी हमें फोल्ड करना है उतना लेते हुए इस तरीके से एक निशान लगा देंगे। अब गाइज लंबाई है blouse की हमारी चौदह इंच की, तो हम साढ़े चौदह इंच पर इस तरीके से इंची टेप को रखेंगे और एक निशान लगाएंगे। और अब यहीं से हम पौना इंच और अलग से एक्स्ट्रा लेंगे, क्योंकि हम यहाँ पर बेल्ट को जब चढ़ाएंगे तो हमारा दोनों हिस्सों में हमारा दबाव जाएगा, तो वो दबाव हमने यहाँ पर अलग से ले लिया है। अब ये हो गया हमारा गाइज यहाँ पर सवा पंद्रह इंच से एक सूत ज़्यादा। इस साइज़ में गाइज हमारी अगर बैक गला हमारा आठ इंच है तो हम जब भी आर्म होल का निशान लगाते हैं तो हमारे बैक गले के हिसाब से ही आर्म होल का निशान लगता है। तो इस साइज़ में हम यहाँ पर लेंगे सवा छः inch arm hole length. Dot length है हमारी दस इंच, तो साढ़े दस इंच पर यहाँ पे निशान लगाएंगे। अब इसी तरीके से यहाँ पर रखते हुए इंची टेप को और एक निशान यहाँ पे लगाएंगे, एक लगाएंगे आर्म होल लेंथ का और एक लगाएंगे डॉट लेंथ का। अब इन निशानों को हम सीधा कर देंगे। अब इनको सीधा करने के बाद गाइस जो ये हमारी किनारी है, इस किनारी पर इस तरीके से निशान लगाते हुए पूरी किनारे की हम कटिंग कर देंगे और यहाँ पर हम अपनी हुकाई के लिए अलग से दबाव ले लेंगे। गाइस चेस्ट है हमारी सैंतीस इंच, तो सैंतीस इंच का हाफ हो जाएगा सवा नौ इंच, लेकिन हम दो सूत हम अलग से लेके चलेंगे। साढ़े नौ इंच पर यहाँ पे निशान लगाएंगे इस तरीके से, क्योंकि हमारी यहाँ पर आर्म होल में जो प्लेट आती है वहाँ पर हमारा दबाव में जाता है। तो साढ़े नौ इंच पर हमने चेस्ट का निशान लगा दिया। कमर है हमारी इकतीस इंच, तो इकतीस इंच का पौने आठ इंच, तो पौने आठ इंच पर यहाँ पे निशान लगाएंगे और एक इंच लेंगे गाइज हम यहाँ पर हमारी प्लेट का जो दबाव होता है एक इंच यहाँ पे लेंगे और यहाँ पर हम सवा इंच के करीब अलग से दबाव ले लेंगे। अब गाइज इन निशानों को हम इस तरीके से मिला देंगे।
और ऊपर की तरफ भी हमने इतना ही दबाव लिया है। अब सबसे पहले लगाएंगे हम यहाँ पर अपनी प्लेट का निशान। तो साढ़े तीन इंच पर हमारी ये प्लेट आएगी, साढ़े तीन इंच पर नीचे आएगी। और ये मैं, गाइज मैंने ये बाहर वाले निशान से नहीं, अंदर वाले निशान से मैं जो भी निशान लगा रहा हूँ इस वाले निशान से लगा रहा हूँ। अब इसको हम यहाँ पर सीधा करेंगे इस तरीके से। अब गाइज सीधी वाली प्लेट से पौने दो इंच हम दूसरी साइड में लेंगे और डेढ़ इंच हम इस साइड में लेंगे। और जितना ये गैप है उतनी ही दूरी पर यहाँ पर एक निशान ऐसे लगा देंगे। ये हो जाएगी हमारी आर्म होल वाली प्लेट और ये प्लेट हमारी इस साइड में आएगी और ये वाली इस साइड में आएगी। अब गाइज बेल्ट के लिए लेंगे हम यहाँ पर ढाई इंच, आधा इंच हमारा दबाव में चला जाएगा, तो ये हमारी दो इंच की बेल्ट तैयार रहेगी। तो एक निशान यहाँ पे लगा देंगे। अब इस निशान को सीधा करेंगे। अब गाइज यहाँ पर लगाएंगे हम पौन इंच का निशान प्लेट का सीधे वाली का और पौन इंच इधर, और यहाँ पर हम इनको इस तरीके से मिला देंगे। और इन प्लेटों के निशानों को इस तरीके से क्रॉस में कर देंगे। ये वाली प्लेट यहाँ पे जाएगी तो यहाँ पर निशान लगा देंगे और ये वाली आएगी इधर इस तरीके से। अब गाइज जो हमारी बेल्ट है इससे आधा इंच ऊपर की तरफ एक निशान लगाएंगे और यहाँ से हम हल्की हल्की इस तरीके से गोलाई करेंगे। तो गाइज ये हमारा नीचे के निशान लग चुके हैं। अब गाइज हमारा तीरा है साढ़े तेरह इंच, तो हमारा बैक नेक है हमारा आठ इंच, फ्रंट नेक हमारा कुछ भी हो सकता है। तो फ्रंट नेक का हम यहाँ पर पहले ब्रोड का निशान लगाएंगे, यहाँ पर लगाएंगे हम ढाई इंच पर, नीचे हम थोड़ा ज़्यादा भी ले सकते हैं, तो यहाँ पर पौने तीन इंच कर देते हैं नीचे इस तरीके से। और गाइज अगर आप बुकरम वाला गला बना रहे हो तो आपको यहाँ पर ब्रोड को फिक्स लेना है। ये मैंने यहाँ पर दो सूत कम लिए हैं क्योंकि हमारी यहाँ पर ये इस तरीके से कटिंग होगी, तो जब हम पट्टी चढ़ाएंगे तो हमारा दो सूत के करीब यहाँ पर अलग से दबाव आएगा। तो जब भी आप बुकरम का गला बना रहे हो तो आपको फिक्स ब्रोड लेनी है, और अगर आप इसमें पट्टी लगा रहे हो तो आपको दो सूत के करीब अंदर की तरफ लेना है। तो यहाँ पर हम इसमें पट्टी लगाएंगे, तो उसके लिए मैंने यहाँ पर दो सूत पहले ही कम किया है। गाइज फ्रंट तख्ती होगी हमारी यहाँ पर इस साइज़ में साढ़े पाँच इंच। अगर आपका पाँच इंच से लेकर और ग्यारह इंच तक गला है तो आपकी इस साइज़ में यही चलेगी फ्रंट तख्ती। तीरा है हमारा गाइज इस साइज़ में हमारा तीरा आएगा पाँच इंच बैक गले के हिसाब से। और अगर जैसे जैसे आपका गला बढ़ता जाएगा तो तीरे को आप कम करते जा सकते हैं। तो अब यहाँ पर हम इस निशान को इस तरीके से मिला देंगे और यहाँ पर दे देंगे हम सेफ।
इस तरीके से। और गाइज जो ये हमने सेफ दी है ये हमने यहाँ से देखिए एक इंच के करीब दी है, इससे ज़्यादा सेफ नहीं देते हैं। यहाँ पर हम गले की सेफ दे देते हैं इस तरीके से। तो गाइज ये हमारे सभी निशान लग गए हैं। अब ये वाली जो प्लेट है हम इसको यहाँ पे मिला देंगे। यहाँ पर हम दो सूत के करीब कंधी को डाउन करेंगे और इस तरीके से निशान लगा देंगे। अब गाइज इसकी कटिंग करेंगे। पहले करेंगे हम सीधी कटिंग बरोड़ तक, उसके बाद फिर दो सूत डाउन करेंगे। अब इसी निशान के साथ साथ में कटिंग करेंगे। अब नीचे तक इसी तरीके से कटिंग कर देंगे। यहाँ से हम किनारे की भी कटिंग कर देंगे। और नीचे की तरफ जो एक्स्ट्रा कपड़ा है उसकी भी कटिंग कर देंगे इस तरीके से। अब गाइज सबसे पहले आएगा हमारा कट यहाँ पर, उसके बाद आएगा फिटिंग का, उसके बाद आएगा हमारा आर्म होल वाली प्लेट का, उसके बाद आएगा हमारा ब्रोड का, उसके बाद आएगा हमारा इस प्लेट का, और ये वाली प्लेट का निशान हम बाद में लगाएंगे जब बेल्ट की कटिंग कर लेंगे। तो गाइज ये हमारे फ्रंट हिस्से की कटिंग हो गई है। अब गाइज इस कपड़े को हम देखिए इस तरीके से घुमाते हुए यहाँ पर रख देंगे और फ्रंट हिस्से को लेंगे। और जो ये हमने निशान लगाया है गाइज इसको इस तरीके से फोल्ड करते हुए इस कपड़े के साथ में मिला देंगे। जितना हमने निशान लगाया है इसको हम बाहर की तरफ निकाल देंगे और यहाँ पर हमें एक इंच के करीब छोड़ते हुए कपड़े को और ऊपर तक इसको अच्छे तरीके से बिछा देंगे। अब गाइज इसके बाद यहाँ पर हम इस तरीके से एक सीधी लाइन लगाएंगे और जहाँ पर हमारा तीरा आया है वहाँ पर एक निशान ऐसे लगा देंगे। अब गाइज यहाँ पर हम बैक हिस्से के लिए निशान लगाएंगे एक इंच से एक सूत कम, और यहाँ पर हम इस तरीके से सीधी लाइन खींचकर और यहाँ से हम बैक हिस्से की शेप दे देंगे इस तरीके से। अब गाइज इसके बाद हम इसकी कटिंग करेंगे। तो देखिए पहले हम यहाँ से कटिंग करेंगे इस तरीके से। अब यहाँ से हम बैक वाले निशान पर यहाँ से कटिंग करेंगे। अब हम गाइज यहाँ से गाइज जितना भी ये हमारा एक्स्ट्रा दबाव है यहाँ तक ही कटिंग करेंगे हम इस तरीके से। अब गाइज इस हिस्से को हम देखिए इस तरीके से उठाएंगे, क्योंकि गाइज हमारे फ्रंट हिस्से में बेल्ट होती है तो हमें यहाँ पर एक्स्ट्रा दबाव लिया है, लेकिन बैक में हमारी बेल्ट नहीं होती है। तो उसके लिए देखिए इंची टेप को ऐसे रखेंगे और हमारी blouse की लंबाई है चौदह इंच, तो साढ़े चौदह इंच पर यहाँ पर इस तरीके से निशान लगाते हुए, लेकिन हम यहाँ पर आधा इंच कम करेंगे, क्योंकि गाइज जो हम ये फ्रंट में प्लेट डालेंगे तो ये हमारा फ्रंट हिस्सा हमारा आधा इंच कम हो जाता है। तो उसके लिए हमें इसके बराबर इसको बैक हिस्से को रख के चलना है। तो हम यहाँ पर चौदह इंच लेके चलेंगे और जितना दबाव हमने फ्रंट हिस्से में यहाँ पर लिया है सवा एक इंच एक सूत, तो इसी प्रकार से निशान लगाते हुए यहाँ पर ऐसे, और फिर इसके बाद इस हिस्से को ऊपर की तरफ रखेंगे और यहाँ पर हम इस तरीके से रखते हुए और यहाँ पर एक सीधी लाइन खींच देंगे और यहीं से हम इसकी कटिंग कर देंगे। इसके बाद गाइज यहाँ पर जो हमारी सीधे वाली प्लेट है इस तरीके से इसको दबाएंगे तो ये हमारा दूसरी साइड में निशान आ जाएगा बैक हिस्से में, और इतना ही हम नीचे की तरफ लेंगे। साढ़े तीन है तो साढ़े तीन पर इस तरीके से निशान लगाएंगे और यहाँ पर हम कट लगा देंगे इस तरीके से। अब इसको हम सीधा कर देंगे और इसी तरीके से हम इसके दूसरी साइड में भी निशान लगा देंगे। तो गाइज ये हमारे फ्रंट और बैक हिस्सों की कटिंग हो गई है। अब हम बैक हिस्से को हटा देंगे। और गाइज अब हम बेल्ट की कटिंग करेंगे। देखिए इस तरीके से ये हमने जो तिरछा निशान लगाया हुआ है इस तरीके से इसकी बिल्कुल यहाँ से सीधी कटिंग कर देंगे। अब हम इन कट्टों को भी लगा देंगे। अब गाइज इसको हम यहाँ पर सवा इंच से एक सूत कम के करीब एक इंच एक सूत लेते हुए और इसकी कटिंग कर देंगे, क्योंकि जब ये यहाँ पर हमारी प्लेट आएंगी देखिए इस तरीके से, तो उसके बाद ये फिर हमारा सही रेडी हो जाएगा। तो ये हमारी बेल्ट की भी कटिंग हो गई है। अब गाइज स्लीव की कटिंग करेंगे।
तो स्लीव की कटिंग करने के लिए गाइज आप देखिए इसमें से इस तरीके से निकाल सकते हो, या फिर आप इसमें से इस तरीके से इसको फोल्ड करते हुए और कपड़े को इस तरीके से बिछाकर और इसको हम ऐसे बिछा देंगे। तो इस तरीके से अगर हम कटिंग करेंगे तो गाइज यहाँ पर हमारा चौड़ा कपड़ा आ जाएगा, जो कि हम पाइपिंग वगैरह निकालते हैं या गले में लगाने के लिए या फिर हुकाई की पट्टी के लिए हमारा कपड़ा एक, एक साइड से निकल जाएगा। तो यहाँ पर हम पहले निशान लगा लेते हैं। और यहाँ पर हम दबाव छोड़ देंगे। स्लीव हमारी साढ़े पाँच इंच की, तो आधा इंच प्लस करेंगे हम यहाँ पर इस तरीके से। मोरी है साढ़े बारह इंच की, तो सवा छः इंच पर यहाँ पे निशान लगाएंगे। आर्म होल लेंथ आएगी हमारी इस साइज़ में तीन इंच पर स्लीव आर्म होल लेंथ, और यहीं पे हमारी गाइज हमारी यहाँ पर आएगी आर्म होल। तो गाइज जितनी आपकी बाइसेप्स हैं, बाइसेप्स गाइज यहाँ से नापी जाती है, जहाँ पर हमारी स्लीव होती है वहाँ पर ये इस तरीके से नापी जाती है। तो मान लीजिए यहाँ पर तेरह इंच की बाइसेप्स है, तो इसमें हम दो इंच प्लस करेंगे तो हमारा पंद्रह इंच हो जाएगा, और पंद्रह इंच का हाफ हो जाएगा साढ़े सात इंच। तो साढ़े सात इंच पर यहाँ पे निशान लगाएंगे। आप अपनी बाइसेप्स को नाप के और तब निशान लगाएं। अब यहाँ पर इस निशान को इस तरीके से मिला देंगे। अब यहाँ पर शेप दे देंगे हम इस तरीके से, और अब इसकी कटिंग कर देंगे। और नीचे से भी कटिंग कर देंगे। एक कट लगाएंगे यहाँ पे, एक कट लगाएंगे यहाँ पे, एक लगाएंगे यहाँ पे। अब इसको खोलते हुए फ्रंट हिस्से की छटाई के लिए निशान लगाते हुए इस तरीके से ये हमारा पौना इंच के करीब होगा इसमें, और इस तरीके से फ्रंट की छटाई कर देंगे। तो इस तरीके से ये हमारी बाजू की भी कटिंग हो गई है। और अगली वीडियो में गाइज हम इसकी stitching दिखाएंगे स्टेप बाय स्टेप, बेल्ट को हम कैसे सेट करेंगे और प्लेटें कैसे डालेंगे। तो गाइज वीडियो पसंद आई तो वीडियो को लाइक करें, शेयर करें, और अगर आप हमारे चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन पर प्रेस करके ऑल पे सेट करें, जिससे हमारी हर नई वीडियो सबसे पहले आपके पास आएगी। वीडियो देखने के लिए धन्यवाद।